Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में Polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर के आया हूं, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं मैं मूल विधि और Polity के लिए अलग से सीरीज चला रहा हूं टॉप 500 क्वेश्चंस की। ये टॉप 500 क्वेश्चंस जैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे, नेक्स्ट टॉप 500 लेकर के आ जाऊंगा। ये क्वेश्चंस की आपको ये जो वीडियोस हैं एक साथ प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए पहले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। और जीके का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है Polity, इसलिए ही मैं ज़्यादातर Polity पे ही आपको फोकस लेकर के आ रहा हूं कि आप लोग Polity पे ज़्यादातर ध्यान दो। ठीक है, संविधान में सम्मिश्र यानी कि संयोजित भारत का वर्णन निम्नलिखित में से किस प्रकार का है? संविधान में भारत का वर्णन किस प्रकार से किया गया है कि भारत जो है वो राज्यों का क्या है, संघ है, यानी कि राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों का एक परिसंघ है भारत। यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर बार आपको भाषा एक सी नहीं मिलेगी, इसलिए आप लोगों को थोड़ा आ, सोच करके इस क्वेश्चन के आंसर देने पड़ेंगे। अब तक भारत की संविधान की उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में कितने बार संशोधन किया जा चुका है? देखो, केवल और केवल एक ही बार संशोधन हुआ है, वो है आपका बयालीसवां संविधान संशोधन। इसलिए ही बयालीसवें संविधान संशोधन को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। लघु संविधान की संज्ञा इसलिए ही दी गई है क्योंकि इसने उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना में संशोधन किया था, जिसमें समाजवाद, पंथ निरपेक्ष ऐसे शब्द जो है वो हमारे संविधान की प्रस्तावना में जोड़े थे। तो केवल एक ही बार संशोधन हुआ है, वो भी उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ है, जिसको हम बयालीसवां संविधान संशोधन कहते हैं। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मत का मतदान का अधिकार प्रदान करता है, उसको वह क्या कहलाता है? तो उसको हम क्या कहते हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा प्रजातंत्र। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मत का अधिकार प्रदान करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर बी प्रजातंत्र, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में स्पष्ट रूप से घोषणा की गई है कि भारत जो है वो राज्यों का संघ है या भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है? तो किसमें कहा गया है ये? संविधान की प्रस्तावना में। धर्मनिरपेक्ष शब्द से ही आपकी वही व्याख्या निकल के आ रही है। इकतीस का दूसरा क्वेश्चन देखो, ऐसे क्वेश्चंस आपको बहुत बार देखने को मिलेंगे। बयालीसवें संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, प्रस्तावना में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया था? जल्दी बताओ। धर्मनिरपेक्ष तो जोड़ा गया था, समाजवादी, एकता और अखंडता भी जोड़े गए थे, लेकिन गुट निरपेक्ष ये शब्द नहीं जोड़ा गया था। सर तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। इकतीस का दूसरा देख लो सर, सामाजिक समता का आधार क्या है या अर्थ क्या है? सामाजिक समता का अर्थ। तो सामाजिक समता का अर्थ है कि बिना भेदभाव के, कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, भेदभाव का अभाव होना चाहिए। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? प्रस्तावना। अब आपका दिमाग जो है वो घूम गया होगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान की आत्मा संवैधानिक उपचार का जो अधिकार है अनुच्छेद बत्तीस को कहा है, लेकिन वो डॉक्टर वीरा वीर भीमराव अंबेडकर ने कहा है। अगर हमसे पर्टिकुलर पूछा जाए कि भारतीय संविधान की आत्मा कौन है तो वह है आपका प्रस्तावना उद्देश्य का। समझ रहे? दोनों ही अलग क्वेश्चन है, इसलिए यहाँ पर समझा दिया ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? न्यायिक समीक्षा की धारणा कहाँ से ली गई है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा यूएसए, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। ध्यान रखना, Polity में आपको इतना मास्टर बना दूंगा कि अगर 22 क्वेश्चंस आएंगे तो 19 से 20 क्वेश्चंस आप कर लोगे, इतनी प्रैक्टिस मैं करवा दूंगा। और पूरी Polity मैंने कंप्लीट भी करवा दी, ये ध्यान रखना। ऐसा नहीं है कि केवल क्वेश्चंस ही प्रोवाइड करवा रहा हूं, जाओ प्लेलिस्ट में जाकर के देखो, हर चीज आपको UPSI के लिए मैं कंप्लीट करवा रहा हूं। केवल आपसे 500 लाइक का टारगेट रखता हूं कि सर 500 लाइक कर दीजिए वीडियो को, ताकि जो है आ, मुझे मोटिवेशन मिल सके। तो इसलिए कह रहा हूं कि वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचा दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहाँ से गई है? संघीय प्रणाली जो है वो भारतीय संविधान में कहाँ से ली गई है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा सर? कनाडा से। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। स्थानीय सरकार आधार है, स्थानीय सरकार आधार है किसका? तो स्थानीय सरकार जो है ये लोकतंत्र का आधार है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? देखो यहाँ पर अगर लिखित संविधान पूछेंगे तो भारत और अलिखित संविधान पूछेंगे तो ब्रिटेन, लेकिन यहाँ पर विश्व में सबसे बड़ा संविधान पूछा तो हम ये मान करके चल रहे हैं कि लिखित ही पूछा होगा, तो इसलिए आपका भारत आंसर होगा। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अलिखित जब आपसे शब्द वो लिखे तब जाके आप ब्रिटेन देना, वरना भारत ही आपका आंसर होगा, ठीक है सर। संविधान के निर्माताओं के मनोभाव और आदर्श प्रतिबिंब होते हैं किसमें, किसमें देखने को मिलेंगे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उद्देशिका में। संविधान के निर्माताओं ने जो मनोभाव जो संविधान के हैं और आदर्श प्रतिबिंब जो हैं वो आप भारत की उद्देशिका में या संविधान की उद्देशिका में देख देख सकेंगे। भारत की जो संविधान की जो उद्देशिका यानी कि प्रस्तावना होती है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने हेतु, इस तरीके से आपकी भारत की प्रस्तावना जो है वो स्टार्ट होती है। और आपको कोशिश करना चाहिए कि भारत की प्रस्तावना आपको मुंह जबानी याद हो, ठीक है। भारतीय संघ राज्य क्षेत्र का दैनिक प्रशासन किसके द्वारा संचालित होता है? तो किसके द्वारा संचालित होता है? उपराज्यपाल के द्वारा। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? बता दिया मैंने, चाहे अनुच्छेद एक ले लो, अनुसूची एक ले लो या भाग एक ले लो, सभी में भारत को राज्यों के संघ के बारे में क्या करा गया है, प्रस्तावित या बताया गया है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक अधिकार, सॉरी राजनीतिक अधिकार नहीं है? जल्दी बताओ कौन सा? मत देने का अधिकार बिल्कुल है, जीवन का अधिकार ये राजनीतिक अधिकार नहीं है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका किसकी दो महत्वपूर्ण व्यवस्थाएं विशेषताएं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये किसकी दो महत्वपूर्ण विशेषताएं? तो सही सही आंसर हो जाएगा सरकार का संघीय स्वरूप बताता है। क्या बताता है सर? सरकार का संघीय स्वरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से किस ईस्वी में सन आ, किस सन में भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्य संविधान में शामिल किए गए? ये क्वेश्चन आपका यूपी पीसीएस में पूछा गया है, पूछा गया था कि मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों को संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया। तो सब बच्चे लगाया है इक्यावन ए, जबकि आंसर आपका ये था ही नहीं, क्योंकि उन्होंने बोला था मूल संविधान, तो इनमें से कोई नहीं आंसर होगा, क्योंकि मूल संविधान में भारतीय कर्तव्यों को, मूल कर्तव्यों को शामिल किया ही नहीं गया था। ये तो संविधान संशोधन किया गया था आपका, कौन सा? वही बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और 1976 में अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत मूल कर्तव्य, मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी बताइए। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों की संख्या आप सभी लोग जानते हैं बदल गई है, तो इसको आप बदल लीजिए, आठ हो गई है। अब कितनी हो गई है सर? आठ। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उन, उनकी आगे व्याख्या की गई है कहाँ पर? तो आपका सही आंसर हो जाएगा मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एवं मूल कर्तव्यों में। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता? जल्दी बताइए, किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता भारतीय संविधान की प्रस्तावना में? क्वेश्चन नंबर 45, तो आपका सही आंसर हो जाएगा चीन की क्रांति। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? जल्दी बताओ, प्रस्तावना में जो हमारा भारत देश है उसको किस नाम से उल्लेखित किया गया है?
भारत और इंडिया दोनों ही। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से वे दो दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन की उद्देशिका में किया गया था? ठीक है, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, नहीं भैया धर्मनिरपेक्ष तो हुआ था लेकिन लोकतांत्रिक पहले से था। प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक ये तो पहले ही से था। उसके बाद समाजवादी धर्मनिरपेक्ष बिल्कुल ठीक है, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष एकता अखंडता ये शब्द जोड़े गए थे। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। गणतंत्र का मतलब क्या होता है? ये क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं और आप लोगों का दिमाग चकरिया जाता है। तो गणतंत्र का मतलब क्या होता है? गणतंत्र का मतलब होता है राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना चुना गया हो। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देश में लोग संविधान का संशोधन करने में भाग लेते हैं? अच्छा, ऐसा कौन सा देश है जहां संविधान संशोधन हो रहा है तो वहां के लोग संविधान संशोधन करने में भाग लेंगे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। तीसरा ऑप्शन करेक्ट, जानकारी के लिए याद रखिएगा। ठीक है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या है? जल्दी बताइए। भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? है नहीं था, तो आपका सही आंसर हो जाएगा कैबिनेट मिशन प्लान 1946। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। और लास्ट क्वेश्चन आपके सामने कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत सरकार ने निजाम के हैदराबाद राज्य को निम्नलिखित में से किस कार्यवाही द्वारा अधिकार में ले लिया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, वरना कल तो मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको बता ही दूंगा। तो कोशिश कीजिएगा इस क्वेश्चन का आंसर बताने की। और मैं आपको बता चुका हूं कि वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि उसी से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।